Subscribe now and click on the bell icon for more updates.
नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में Computer Kya hai इसके बारे में जानेंगे, तो बने रहें आप इस वीडियो के अंत तक। उसके बाद आप भी Computer की बेसिक नॉलेज जरूर जान पाएंगे। Computer Kya hai, Computer का परिचय। Computer एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो यूजर द्वारा दिए गए सूचना में प्रक्रिया करके सूचनाओं को रिजल्ट के रूप में प्रदान करता है। मतलब कि Computer एक ऐसी मशीन है जो यूजर द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करती है और Computer में डेटा को स्टोर करने, डेटा को पुनः प्राप्त करने और प्रोसेस करने की क्षमता भी होती है। Computer शब्द की उत्पत्ति अंग्रेजी के कंप्यूट शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। प्रारंभ में Computer का उपयोग मूल रूप से गणनात्मक कार्यों के लिए ही हुआ था, परंतु आज उसका कार्य क्षेत्र काफ़ी व्यापक हो चुका है, मतलब कि बढ़ चुका है। मौसम की भविष्यवाणी हो या मशीन और बिल्डिंगों की डिज़ाइन, चंद्रमा या किसी अन्य ग्रह पर जाने वाले यान की दिशा निर्धारित करना हो या किताबों और अखबारों की छपाई करना हो, संगीत कंपोज करना हो, रिकॉर्ड करना हो या फिर फिल्म का संपादन करना हो, Computer अपनी उपयोगिता हर किसी क्षेत्र में साबित कर चुका है। शुरुआत में Computer को जटिल अंककीय गणनाओं में के शीघ्र हल के लिए बनाया गया था, पर आगे चलकर ऐसी कई आवश्यकताओं की पूर्ति करने लगा जो अगणितीय थी, और इसलिए अब यह कहना सही नहीं है कि Computer सिर्फ तेजी से गणना करने वाली मशीन है। इसके बदले हम Computer को कंप्यूटर इंफॉर्मेशन या सूचना के आधार पर संगणना यानी कि प्रोसेसिंग करने वाला उपकरण कह सकते हैं। Computer का मुख्य काम सूचना और डेटा को प्रोसेसिंग करना होता है, चाहे वह काम गणितीय हो या फिर अगणितीय, यह दोनों ही काम भली-भांति कर सकता है। मानव सभ्यता के इतिहास में हुए महत्वपूर्ण वैज्ञानिक आविष्कारों में Computer का एक महत्वपूर्ण स्थान है। Computer उन प्रमुख आविष्कारों में से एक माना जाता है जिन्होंने मानव सभ्यता के विकास को एक नई दिशा प्रदान की है। Computer आज हमारे जीवन के सभी क्षेत्रों में कार्यरत है, चाहे हमें प्लेन की टिकट बुक करनी हो या फिर रेलवे की, चाहे हमें मूवी टिकट बुक करनी हो या फिर बस की, हम यह काम अपने Computer के माध्यम से चुटकी बजाते ही कर सकते हैं और इसके लिए हमें कहीं और जाने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है। Computer का उपयोग आज हर क्षेत्र में देखने को मिल जाता है, चाहे वह रोज़मर्रा के काम हो या फिर हमारे घर में जो बिल आता है वह भी Computer के द्वारा ही।
तैयार किया जाता है। हमारे स्कूल से जो हमें अंक सूची प्राप्त होती है वह भी कंप्यूटर के द्वारा ही बनाई जाती है। अस्पतालों में और बड़ी बड़ी रिसर्च में और इलाज के काम में भी कंप्यूटर का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। इसी के साथ साथ कारखानों में, उच्च शिक्षा संस्थानों में, बीमा संस्थानों में और बैंकों में कंप्यूटर का महत्वपूर्ण योगदान है और कंप्यूटर ने मानव सभ्यता को एक नई ऊंचाई पर पहुंचाया है।